इस वीडियो में हम लोग class 6 english का मॉडल सेट सॉल्व करने वाले हैं। जैसे कि आपको पहले ही पता है कि मॉडल सेट वन और मॉडल सेट टू हम लोग पहले ही सॉल्व कर चुके हैं। इसमें मॉडल सेट थ्री सॉल्व करेंगे, तो चलिए पढ़ते हैं। तो देखिए फुल मार्क्स होता है फिफ्टी, आपको समय दिए जाएंगे दो घंटे। फर्स्ट में लिखा हुआ है write the antonyms of the following words. नीचे दिए गए शब्दों के एंटोनिम्स लिखे। एंटोनिम्स मीन्स होता है विलोम शब्द, उल्टे शब्द। जैसे काला का उजला होता है, जैसे आना का जाना होता है, ये सब विलोम शब्द है। Using prefix from the box, box से प्रीफिक्स का इस्तेमाल करके, ये जो बॉक्स में प्रीफिक्स दिए गए हैं ना, इसी का इस्तेमाल करके हमें दिए गए शब्दों का विलोम शब्द लिखना है। तो देखिए इर, नॉन, अन, इन, ये चार प्रीफिक्स दिए हुए हैं। तो आपके दिमाग में आ रहा होगा कि प्रीफिक्स क्या होता है। तो देखिए प्रीफिक्स आपको हिंदी ग्रामर में भी पढ़ना है। प्रीफिक्स का हिंदी होता है उपसर्ग। तो देखिए प्रीफिक्स समझते हैं क्या होता है। देखिए प्री मिस होता है पहले और फिक्स मिस होता है ऐड करना, जोड़ना। ठीक है, तो प्रीफिक्स का डेफिनेशन क्या हो गया? प्रीफिक्स कहते हैं एक ग्रुप ऑफ लेटर्स को। लेटर्स यानी ए बी सी डी, एक ग्रुप ऑफ लेटर्स को कहते हैं। लेटर्स का समूह होता है प्रीफिक्स, जो किसी शब्द के पहले लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन ला देता है। जैसे एग्जाम्पल समझते हैं। देखिए ऑनेस्ट मीन्स होता है ईमानदार, आगे डिस लगा दिए डी I S, तो क्या हो गया? डिसऑनेस्ट यानी बेईमान। ठीक है, तो देखिए ईमानदार से बेईमान कैसे हुआ? इसके आगे हम लोग डी I S लगाए। डिस क्या है? कोई वर्ड नहीं है, एक ग्रुप ऑफ लेटर्स है। ठीक है ना, लेटर का समूह है। तो डिस लगाने से ईमानदार से क्या हो गया? बेईमान। तो ईमानदार के अर्थ में परिवर्तन आया है इसके आगे एक ग्रुप ऑफ लेटर्स लगाने से, तो एक ग्रुप ऑफ लेटर्स हो गया प्रीफिक्स। जैसे देखिए काइंड मीन्स होता है दयालु, आगे यू एन अन लगा दिए तो अनकाइंड यानी क्रूर, दयालु नहीं है। तो अर्थ में परिवर्तन कैसे आ गया? यू एन आगे जो लगा है ना काइंड के आगे, उसके कारण। तो यू एन क्या है? अन क्या है? कोई वर्ड थोड़ी है, ये ग्रुप ऑफ लेटर्स है। ठीक है, इसके लेटर का एक समूह है, तो इसको कहेंगे प्रीफिक्स। तो यहाँ पर जो चारों दिए गए ये सारे के सारे प्रीफिक्स है, यानी कि ये शब्द के पहले लगेंगे। पिछले वाले वीडियो में बताए थे सफिक्स, तो सफिक्स का हिंदी होता पढ़ते हैं, कमेंट बॉक्स में पूछ भी रहे थे। आप सब सवाल पूछते हैं तो ऐसा लगता है कि चलिए मेरे वीडियो आपके नॉलेज को बढ़ाने में काम आ रही है। आप भी सवाल पूछ सकते हैं जो आपके मन में है। देखिए फर्स्ट है वेजिटेरियन यानी शाकाहारी, तो शाकाहारी का उल्टा होगा मांसाहारी, तो आगे नॉन लगाएंगे, नॉन, तो नॉन वेजिटेरियन।
रेगुलर यानी नियमित, तो आगे इर लगाएंगे, I R इर। नियमित से क्या हो गया, अनियमित। आगे देखिए कॉमन, तो कॉमन का हो जाएगा अनकॉमन। कॉमन मीन्स होता है साधारण, जैसे आजकल सभी के पास स्मार्टफोन होना क्या है, साधारण सी बात है। तो अनकॉमन मीन्स क्या हो गया, असाधारण। देखिए फोर है डायरेक्ट, डायरेक्ट मीन्स होता है प्रत्यक्ष, तो उल्टा हो गया अप्रत्यक्ष, तो उल्टा करने के लिए क्या करेंगे, इन लगाएंगे, I N इन। अब इन्हें बचा है तो इन्हें लगाएंगे। जो डायरेक्ट का मीनिंग आप समझ सकते हैं इस तरह से, जैसे कोई लड़का आपसे बोल रहा है कि उसे पेन मांग के दो ना, ठीक है, उसे ये बात कह दो ना, तो आप क्या बोलते हैं कि उसे डायरेक्ट तुम मांग लो या डायरेक्ट उसे बतिया लो, तो इसको बोलते हैं डायरेक्ट, प्रत्यक्ष। यहाँ पर आंसर आपको दिखाई पड़ रहा है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। आपको कमेंट बॉक्स में भी लिंक दे देंगे, तो अगर आप उस पर क्लिक कीजिएगा ना तो ये सारा लिखा हुआ आपको मिल जाएगा, तो इसी में से आप कॉपी में लिख लीजिएगा या फिर यहाँ से भी लिख सकते हैं, आपका जैसे मर्जी। टू देखिए, टू में लिखा हुआ है filling the blanks with the correct form of verb, क्रिया के सही रूप से खाली स्थानों को भरें। Choosing from the given bracket, दिए गए ब्रैकेट से चुनकर, ठीक है, अपने मन से नहीं, ये जो ब्रैकेट में दिया गया ना दो दो ऑप्शन, उसमें से एगो भरना है। फर्स्ट में ही डैश स्कूल, फर्स्ट में ही डैश स्कूल, वह विद्यालय जाता है, तो क्या हो जाएगा, गोज टू हो जाएगा। तो गोज टू को यहाँ पर क्या करेंगे, भर देंगे गोज टू। तो आप बोलेगा कि गोन काहे नहीं होगा, तो देखिए ऐसा कोई स्ट्रक्चर नहीं होता है जिस जिसमें सब्जेक्ट के बाद क्या है ना भीतरी भरा है। हैज और हैव के बाद भीतरी होता है, हैड के बाद भीतरी होता है, समझे। लेकिन ऐसा कोई स्ट्रक्चर नहीं होता है जिसमें सब्जेक्ट के बाद डायरेक्ट we three का इस्तेमाल किया जाए। गो का क्या V three, go went gone, तो गो का we three, तो ऐसा कोई स्ट्रक्चर होता नहीं है। लेकिन वी फाइव लगाते हैं किसमें, सिंपल प्रेजेंट टेंस में। सिंपल प्रेजेंट टेंस का इस्तेमाल करते हैं जहाँ पर आदत का बोध हो, जैसे वह विद्यालय जाता है, वह प्रतिदिन पार्क में टहलता है, ठीक है, या फिर कोई सच बात बोला जाए ना, ट्रूथ, यूनिवर्सल ट्रूथ, जैसे सूरज पूरब में उगता है, चांद प्रकाश देता है, सूरज चमकता है, ये सब क्या है, सच बात है, ठीक है। तो सिंपल प्रेजेंट टेंस लगेगा। सिंपल प्रेजेंट टेंस का स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस we one और V five plus object. Subject कहते हैं काम करने वाले को, ऑब्जेक्ट किसको कहते हैं, सब्जेक्ट जो काम करेगा ना उसका जिस पे प्रभाव पड़ेगा उसको ऑब्जेक्ट कहेंगे। जैसे राम आम खाता है, खाने का काम कौन कर रहा है, राम, तो राम हो गया सब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट कौन हो गया, आम हो गया, क्योंकि राम जो काम कर रहा है उसका किस पे प्रभाव पड़ रहा है, आम पे, आम खत्म होगा उसके पेट में जाएगा, तो ऑब्जेक्ट क्या हो गया, आम, और सब्जेक्ट हो गया राम।
अब आपको याद रखना पड़ेगा कि we one और we five किस में लगेगा। वी यानी वर्ब, क्रिया, जिसे काम करने या होने का बोध हो, ठीक है। तो वर्ब वन लग किस में लगेगा और वर्ब फाइव किस में लगेगा। तो देखिए आई, we, you, दे और कोई भी प्लूरल नाउन के साथ we one लगता है। प्लूरल नाउन यानी क्या, वैसा नाउन जो संख्या में एक से ज़्यादा हो। उसके अलावा जितना सारा रहेगा उसमें we five लगेगा, जैसे ही, सी, इट और कोई भी सिंगुलर नाउन में we five लगेगा। सिंगुलर नाउन यानी क्या, वैसा नाउन जो संख्या में एक हो। देखिए यहाँ पर क्या ही है तो ही के साथ we five, ये तो लगेगा नहीं तो क्या लग जाएगा, यही लग जाएगा। आगे देखिए I dash football, pay means होता है चुकता करना, जैसे किसी से पैसे उधार लिए हैं तो चुकता करेंगे। प्ले मीन्स होता है खेलना, तो मैं फुटबॉल चुकता करता हूँ, चुकता, ऐसा कोई तो सेंस ही नहीं निकल रहा, तो पे तो होगा नहीं, तो क्या हो जाएगा, प्ले हो जाएगा। मैं फुटबॉल खेलता हूँ, इसमें हो गया goes. Raja is dash a singing, ठीक है, तो राजा एक गाना गा रहा है, तो जहां पर कोई भी काम जारी हो ना तो वहां पर we four लगाते हैं। We four यानी we one में एन जी लगाते हैं, तो we four यही है। सिंग में होता है गाना, तो राजा एक गाना गा रहा है तो हो जाएगा सिंगिंग। आप बोलेगा कि ये क्यों नहीं होगा, तो देखिए अभी आपको बताया कि सब्जेक्ट के बाद we one और वी फाइव प्लस ऑब्जेक्ट लगता है, ठीक है, सिंपल प्रेजेंट टेंस में। तो देखिए सब्जेक्ट के डायरेक्ट बाद लगता है वी फाइव, ठीक है, ना कि बीच में कोई is M R चाहिए, ठीक है। तो जाहिर सी बात है ये वी फाइव नहीं लगेगा। वी फाइव कब लगता है, सब्जेक्ट के तुरंत बाद लगता है, बीच में ये जो है ना is M R, इसका कोई जरूरत नहीं पड़ता है, तो ये नहीं होगा तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। I have dash this work, इसमें आपको बताया था कि ये we three है तो किसके बाद लगता है, हैज और हैव के बाद लगता है और हैड के बाद लगता है, ठीक है, आपको बताया था। तो देखिए यहाँ पर हैव है तो क्या लगेगा, we three, तो do did done, do का we three क्या होता है, डन, तो यहाँ लग जाएगा done. I have done this work, मैं इस कार्य को कर चुका हूँ। अगर आपको टेंस पढ़ाते हैं तो सारा अच्छे से बताते हैं, अगर आप अच्छे से बताने के चक्कर में वीडियो बहुत लंबा चला जाएगा तो किसी किसी स्टूडेंट को बहुत दिक्कत होता है। तो आपको सलाह देंगे कि आप टेंस जरूर पढ़ ले किताब से, बहुत ही काम का चीज़ है, आपको आगे एकदम काम आता रहेगा जब तक कि आप english पढ़ते रहेंगे। तो ये था सिंपल प्रेजेंट टेंस का, ये भी सिंपल प्रेजेंट टेंस का, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का स्ट्रक्चर लगेगा इसमें, और इसमें लगेगा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का स्ट्रक्चर। थ्री में देखिए, थ्री में लिखा हुआ circle the word that does not fit in the group, उस शब्द को सर्कल करें, ठीक है, जो समूह में फिट नहीं बैठता है।
ये है आठ नंबर का। देखो फर्स्ट है फुट यानी पाँव, हैंड यानी हाथ, नेक यानी गर्दन। अब देखिए ये तीनों के क्या है, तीनों के तीनों शरीर का एक भाग है, अंग है, लेकिन ये पत्थर बीच में कहाँ से आएगा, पत्थर समूह में फिट नहीं बैठ रहा है, तो पत्थर हो जाएगा स्टोन, ठीक है। तो स्टोन को क्या करना था, सर्कल करना था, कर दिए। सेकंड है राइट लिखना, पटैटो आलू, रीड पढ़ना, लाफ हंसना। यानी कि क्या है कि पटैटो को छोड़ करके बाकी जो तीनों है ये क्या क्रिया है, वर्ब है, लेकिन आलू नहीं है, तो आलू फिट नहीं बैठ रहा है समूह में, ठीक है, तो गोल कर दिए। ठीक है, थर्ड में दिया हुआ है मोबाइल, कैलकुलेटर, कंप्यूटर, ठीक है। तो ये तीनों से क्या पता चल रहा है, ये एक गैजेट है, ठीक है ना, एक मशीन है, लेकिन किताब मशीन नहीं है, तो क्या हो जाएगा गोल, ये फिट नहीं बैठ रहा है इस समूह में। फोर है when, why, that, where. तो देखिए when means होता है कब, why means होता है क्यों, वेयर मीन्स होता है कहाँ, that means होता है की या फिर वह। तो देखिए ये तीनों का इस्तेमाल करते हैं क्या सवाल पूछने में, लेकिन डैट का इस्तेमाल नहीं करते हैं सवाल पूछने में, तो ये फिट नहीं बैठ रहा, इस समूह में फिट नहीं बैठ रहा है, तो गोल कर दिए, तो हो गया आंसर। देखिए फोर में लिखा हुआ है answer the following questions in about thirty words. नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लगभग तीस शब्दों में दें। एक क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा तो चार नंबर मिलेगा, और ऐसे ऐसे चार को क्वेश्चन रहेगा, यानी टोटल क्वेश्चन आंसर आता है सोलह नंबर का। फर्स्ट है what does mother do when her child is very young. माँ क्या करती है जब उनका बच्चा बहुत छोटा होता है। तो आंसर हो जाएगा mother loves, takes care, feeds, tells stories and teaches her child good habits when her child is very young. तो ये तो इस चैप्टर से है। देखिए एक माँ प्यार करती है, देखभाल करती है, खाना खिलाती है, कहानियाँ सुनाती है और अपने बच्चे को अच्छी आदतें सिखाती है जब उनका बच्चा बहुत छोटा होता है, ठीक है। इसमें हम ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे क्योंकि सारा चैप्टर का वीडियो ना बना चुके हैं। अगर आपको ज़्यादा नॉलेज गेन करना है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं सारा वीडियो class 6 english का। सेकंड क्वेश्चन इस चैप्टर से है, लिखा हुआ how did Saina become the most promising player. Promising यानी क्या, होनहार, ठीक ना, टैलेंटेड। तो बोला जा रहा है कि साइना यानी साइना नेहवाल सबसे ज्यादा होनहार खिलाड़ी कैसे बनी। तो आंसर हो जाएगा साइना लेबर्ड हार्ड, साइना कठिन परिश्रम किए, ठीक ना। प्रैक्टिस करने से क्या होता है ना, हम सब टैलेंटेड बन जाते हैं, अपने काम में ना बहुत एक्सपर्ट बन जाते हैं। अगर आपको भी कोई भी सब्जेक्ट पढ़ने में समस्या है तो आप उसका प्रैक्टिस करते रहिए, किसी से पूछते रहिए, ठीक है, तो आप भी क्या हो जाएंगे, प्रॉमिसिंग हो जाएंगे, प्रॉमिसिंग स्टूडेंट, होनहार छात्र।
तो ये आंसर हो जाएगा साइना लेबर्ड हार्ड, साइना कठिन परिश्रम की, and went on improving her game and talent. Improve, ठीक है, इम्प्रूव में I N G लगाए हैं तो अंत का ई हट गया, ठीक है। इम्प्रूव मीन्स होता है क्या, बेहतर बनाना। तो बोला जा रहा है कि साइना कठिन परिश्रम की और अपने खेल को और अपने टैलेंट को, ठीक है ना, बेहतर बनाती गई दिन प्रतिदिन प्रैक्टिस करके। प्रैक्टिस करने से है ना हम अपने क्षेत्र में क्या है, एक्सपर्ट बन जाते हैं। After becoming the first Indian to win a B W F Super Series title, she was renamed the most promising player in two thousand eight. B W F Super Series title जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनने के बाद उनको दो हज़ार आठ में सबसे ज़्यादा होनहार खिलाड़ी के रूप में नामित किया गया, ठीक है, नामित। तो दो हज़ार आठ में वो सबसे ज़्यादा होनहार खिलाड़ी के रूप में उनको नामित किया गया। कब? जब वो जीती B W F super series title, ठीक है, उसके बाद ये ऐसा करने वाले ना, वो पहली भारतीय थी B W F super series title जीतने वाली पहली भारतीय, यानी इनके पहले ना कोई लड़का जीता था ना कोई लड़की। थ्री है why is our country proud of Lata Mangeshkar. तो बोला जा रहा है हमारे देश को लता मंगेशकर पर गर्व क्यों है। आंसर हो जाएगा our country is proud of Lata Mangeshkar, हमारे देश को लता मंगेशकर पर गर्व है because she is one of the best playback singers of our country, क्योंकि वे हमारे देश के सबसे ज़्यादा अच्छे प्लेबैक सिंगरों में से वो एक है, ठीक है ना। जो हमारे जो प्लेबैक सिंगर है, प्लेबैक सिंगर मतलब जो पर्दे के पीछे गाती हैं, जो फिल्मों में जो गाना रहता है ना, वो एक्टर या एक्ट्रेस नहीं गाता है, वो सिर्फ मुंह चलाता है, इसलिए उसको प्लेबैक सिंगर कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर एस छूटा हुआ, यहाँ पर एस लगा लीजिएगा, प्लेबैक सिंगर्स, ठीक है, उसमें से वो एक थे। She is famous across the country, वे पूरे देश में प्रसिद्ध हैं, ठीक है ना, अपनी गायकी के लिए, अपने मधुर आवाज़ के लिए। वो विभिन्न भाषाओं में गाना गाई हैं। And she is a source of inspiration for new singers, और वे नए गायकों के लिए, नए गायिकाओं के लिए एक प्रेरणा की स्रोत है। लोग उनको ना रोल मॉडल मानते हैं, उनकी तरह बनना चाहते हैं, उनकी तरह गाना चाहते हैं। फोर में है why do bangle sellers come to the fair. Fair में होता है मेला, बैंगल सेलर्स में क्या, चूड़ी बेचने वाले। तो बोला जा रहा है कि चूड़ी बेचने वाले मेला क्यों आते हैं।
तो आंसर हो जाएगा bangle sellers come to the fair to earn money selling their bangles to daughters, wives and maidens in the fair. देखिए मेडन्स मीन्स होता है क्या, कुंवारी, ठीक है, कुंवारी स्त्री। मेले में बेटियों, पत्नियों और कुंवारियों, ठीक है, कुंवारी स्त्रियों को अपना चूड़ी बेचकर पैसे कमाने के लिए चूड़ी बेचने वाले मेला आते हैं। तो उनका पर्पस क्या होता है, वो बेचेंगे बेटियों को, पत्नियों को, और जो कुंवारी स्त्रियां आएंगी, ठीक है, मेले में, तो उनको वो बेचेंगे और क्या करेंगे, पैसे कमाएंगे चूड़ी बेचने वाले। फाइव देखिए, फाइव में लिखा हुआ answer the following question in about fifty words. नीचे दिए गए प्रश्न के उत्तर लगभग पचास शब्द में है, पचास से थोड़ा सा भी कम हो सकता है, ठीक है ना, सैंतालीस में भी लिखेगा, छियालीस में भी लिखेगा तो चलेगा, और पचास से आगे तिरपन, चौवन, पचपन में भी लिखेगा तो चलेगा। तो अबाउट मीन्स होता है लगभग। इसमें एक ही क्वेश्चन रहेगा और दस नंबर का रहेगा। ठीक है, इसमें आपको एक ही क्वेश्चन बनाना है दस नंबर का, ठीक है, और करके रहेगा तो दो ऑप्शन रहेगा, दोनों में से कोई एक ही बनाना। फर्स्ट है write a paragraph about your village और टाउन। तो बोला जा रहा है कि अपने गांव या शहर के बारे में एक पैराग्राफ लिखें, ठीक है, लगभग पचास शब्दों में। अगर आप गांव में रहते हैं तो गांव के बारे में लिखना है, शहर में रहते हैं तो शहर के बारे में लिखना है। और लिखा हुआ और अगर ये बनाने का मन नहीं है तो ये बनाइए। ठीक है, और क्या बना सकते हैं, list some of the ways human being send messages. कुछ तरीकों का लिस्ट बनाएं जिसके द्वारा मानव संदेशों को भेजते हैं, यानी अपनी भावनाओं को बताते हैं, एक दूसरे से बातचीत करते हैं। तो यहाँ पर दोनों लिख के आपको दिखाएंगे, जो आपको पसंद है वो लिखेगा। तो देखिए यहाँ पर बोला जा रहा था कि अपने गांव या शहर के बारे में एक पैराग्राफ लिखें, तो यहाँ पर एक गांव पे लिख के दिखाते हैं, ठीक है। अगर आपको लिखने का मन है शहर पे तो आप शहर पे लिखें, लिखने का आपको तरीका सिखा रहे हैं यहाँ पर। The name of my village is Bharwapur, situated on a river side. देखिए लिखेंगे मेरे गांव का नाम भरवापुर है जो नदी के किनारे स्थित है। It is one of the most beautiful and educated villages in my district. यह यह जो गांव है ना उसके बारे में बोला जा रहा है। यह मेरे जिले में सबसे ज़्यादा सुंदर और शिक्षित गांव में से एक है। तो मेरे जिले में कई सारे शिक्षित गांव हैं, कई सारे सुंदर गांव हैं, उनमें से वो एक है। There are two anganwadis, two primary schools and a high school. दो आंगनबाड़ी, दो प्राथमिक विद्यालय और एक हाई स्कूल। प्राथमिक विद्यालय कहने का मतलब क्या है, वन से लेकर फाइव तक। तो विद्यालय क्या होता है, प्राइमरी होता है, मिडिल होता है और हाई होता है, और प्लस टू स्कूल भी होता है। देखिए प्राइमरी स्कूल का मतलब है वन से लेकर फाइव तक, मिडिल स्कूल का मतलब है सिक्स सेवन एट और हाई स्कूल का मतलब nine ten, plus two school का मतलब है इलेवन और ट्वेल्व।
There are very kind people in my village. मेरे गांव में बहुत दयालु लोग हैं। The main occupations are farming, cattle rearing and fishing. तो कैटल मीन्स होता है मवेशी, रियरिंग मीन्स होता है पालन करना, तो कैटल रियरिंग मीन्स हो गया पशुपालन, फार्मिंग मीन्स क्या, खेती, फिशिंग यानी क्या, मछली पालन। खेती, पशुपालन और मछली पालन मुख्य व्यवसाय है। खेती पहले तो खेती तो फिक्स है, दूसरा पशुपालन और मछली पालन भी होता है। ऑक्यूपेशंस मीन्स होता है क्या, व्यवसाय, क्या काम करते हैं पैसे कमाने के लिए। The people of different castes and religions live happily with one another. विभिन्न जाति और धर्मों के लोग एक दूसरे के साथ खुशीपूर्वक रहते हैं, खुशीपूर्वक रहते हैं। तो लगभग पचास शब्दों में ये लिख के आपको दिखा दिए। तो ये है दस नंबर का। देखिए और भी पूछा जा रहा था कुछ तरीकों का लिस्ट बनाइए जिसके द्वारा मानव संदेशों को भेजते हैं, अपनी भावनाओं को बताते हैं, अपनी बातों को बताते हैं। तो आंसर हो जाएगा human being sends messages in various ways. मानव विभिन्न तरीकों से संदेशों को भेजते हैं। तो कई सारे तरीका है एक दूसरे को अपनी बात बताने का। फर्स्ट है people convey their messages by face to face talking.
लोग अपने संदेशों को आमने सामने की बातचीत के द्वारा व्यक्त करते हैं। ठीक है, फेस टू फेस बातचीत करके अपनी भावनाओं को बताते हैं। दूसरा क्या तरीका है, they use audio call and video call features of mobile. Way mobile के ऑडियो कॉल और वीडियो कॉल फीचर का इस्तेमाल करते हैं। फीचर यानी गुण, तो मोबाइल में ऑडियो कॉल का फीचर है, वीडियो कॉल का फीचर है, तो उसका इस्तेमाल करके एक दूसरे से बतियाते हैं। थर्ड है they use social networking sites such as email, Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram E T C. तो वे सोशल नेटवर्किंग साइट्स जैसे email, Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram इत्यादि का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर ई टी सी यानी एटसेट्रा लिखना जरूरी है क्योंकि सोशल नेटवर्किंग साइट और भी ढेर सारे हैं, जैसे इसमें और क्या नहीं लिखे हैं, कू नहीं लिखे हैं, ट्विटर नहीं लिखे हैं, तो और भी ढेर सारे हैं, तो इसलिए यहाँ पर ई टी सी लिखना बहुत ज़रूरी है। इत्यादि इत्यादि लिखने का मतलब है कि और भी ढेर सारी चीज़ें हैं, उसमें से कुछ चीज़ें बताए हैं।
देखिए फोर लिखेंगे they convey their messages by writing on paper. वे कागज़ पर लिखकर अपने संदेशों को भेजते हैं या फिर व्यक्त करते हैं। कन्वे मीन्स होता है व्यक्त करना, तो हम सब क्या है कागज़ पर भी लिख के भी व्यक्त करते हैं। जैसे लेटर क्या है, पत्र क्या है, लिखेंगे तो भेजते हैं।
फाइव है they also use body language to express their feelings. वे अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए शारीरिक भाषा का भी इस्तेमाल करते हैं। जैसे एक बोलना रहता है तो एक उंगली दिखा देते हैं, दो बोलना रहता है दो उंगली दिखा देते हैं, ठीक है। तो शारीरिक हाव भाव का भी इस्तेमाल करते हैं और चेहरे के हाव भाव का भी इस्तेमाल करते हैं अपनी भावनाओं को बताने के लिए। जैसे खुश होते हैं तो चेहरा खिल जाता है, उदास होते हैं तो चेहरा लटक जाता है। तो किसी के चेहरे को देखकर भी वो क्या सोच रहा है, उसके अंदर की फीलिंग्स क्या है, उसको काफ़ी हद तक समझ लेते हैं।